और चलिए आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे सियम शिवरा सिंग चौहान की मुख्य मंतरी ने ट्वीट करकर जानकारी दी है और कहा है कि ये फिल्म सिख्षित और जागरुक करती है आतंकवाद की सच्चाई को उजागर करती है ये फिल्म तो केरला स्टोरी को टेक्स फ्री करने की लगतार मांग की जा रही थी और अब इस बीज शिवरा सिंग चौहान ने ट्वीट किया है और ट्वीट करकर ये कहा है कि ये फिल्म सिख्षित और जागरुक करती है आतंकवाद की सच्चाई को उजागर करती है फिल्म तो मध्यपर्देश में The Kerala Story अब Tax-Free होगी और इसी के साथ मुख्यमंत्री ने ट्वीट किया है और कहा है कि ये फिल्म सिक्षित और जागरोग करती है तो ये बड़ी खवर इस वक्त की बता दे जहां मध्यपर्देश में The Kerala Story Tax-Free हो चुकी है लगतार फिल्म को टेक्स फ्री करने की मांग की जा रही थी और ये बताया भी जा रहा था कि क्या मध्यप्रदेश में ये फिल्म टेक्स फ्री होगी तो मुख्यमंत्री ने ट्वीट किया है और ट्वीट के जरिये जानकारी दी है तो मध्यप्रदेश में अब दा केरला स्टोरी टेक्स फ्री होगी ट्वीट किया है मुख्यमंत्री ने और फिल्म के बारे में उन्होंने बात की है और कहा है कि आतंक बात की सच्चाई को उजागर करती है फिल्म बता दे कि जैसे ही ये फिल्म रिलीज हुई लगतार इस फिल्म का विरोध हो रहा था और लगतार इसका विरोध किया जा रहा था और अब मद्यप्रदेश में से टेक्स फ्री कर दिया गया है मुख्य मंत्री ने कहा है कि ये फिल्म सिक्षित और जागरुप करती है आतंकबाद की सच्चाई को उजागर करती है ये फिल्म तो मध्यप्रदेश में दा केरला स्टोरी को टैक्स फ्री कर दिया गया है लगतार मांग भी की जा रही थी और अब इस मांग को मान लिया गया है दा केरिला स्टोरी को मध्यप्रदेश में टैक्स फ्री कर दिया गया है